मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि अब हम अंतिम चरण के बहुत नजदीक आ गए लोगतंत्र का जो ये महापर्व कई दिनों से देश में चल रहा है अब वो समापन की ओर है और आज से चार दिन बाद 19 तारिक को मतदान हैं अंतिम चरण का मैं चूकि पूरे प्रदेश में चुनाओं के दौरान भ्रमण करती रही हूँ प्रत्याशियों के समर्तन में सभाएं करती रही हूँ इसलिए मैं पूरे भरोसे और विश्वास के साथ आपसे ये बात कह रही हूँ कि आज पूरे प्रदेश और देश की जनता NDA गटबंदन के साथ मजबूती से खड़ी हुई है और जितना अधिक हमारे विपक्षी दल और विपक्षी गटबंदन इवियम को कोस रहे हैं और चुनाव आयोग में जाके कोई ना कोई नया मुद्दा उठाकर शिकायते कर रहे हैं उससे इस बात का सपष्ट संकेत मिलता है कि जनता ने एक बार फिर आदर्णिय श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतरुत में सरकार बनाने का ठान लिया है और 23 माई को जब नतीजे आएंगे तो पुरा देश ये देखेगा कि किस मजबूती के साथ एक बार फिर NDA गटबंदन की सरकार इस देश में बनेगी और NDA सरकार को दुबारा अवसर मिले ये देश की जरूरत है क्योंकि इस सरकार ने देश की तरक्टी के लिए देश की प्रगती के लिए जिस तरीके से इन पांच वर्षों ने समरपढ़ भाव से कार किया है उस तरीके से आजादी के बाद सत्तर वर्षों में कभी कार नहीं हुआ आज गाउं गाउं तक सरकार की तमाम योजनाएं चाहे वो प्रधानमंद्री आवास योजना हो चाहे वो सवच्छ भारत मिशन के तहट निरमत शौचाले हो उज्वला योजना के तहट बटने वाले गयास का कनेक्शन हो आयुश्मान भारत के तहट मिलने वाला पांच लाक रुपे का स्वास भीमा हो जंधन योजना के तहट खुलने वाले खाते हो या फिर छे हजार रुपे की किसान सम्मान निधी हो जितनी भी योजनाएं हैं उन्होंने किसान, नोजवान, महिलाएं हर वर्थ को प्रभावित करने का काम किया है और ये सारी योजनाएं आज हम प्रत्यक शुरूप से गाओं गाओं में देश के कोने कोने में देख सकते हैं और सरकार के इन कारेों की वज़े से आज देश का 90 करोड मतदाता पूरी मजबूती के साथ इस गटबंदन के साथ खड़ा हुआ है और जिस गटी से ये योजनाएं आज गाओं गाओं तक कहुची है उसके कारण ही आज विपक्षी दलों के अंदर एक बौखलाहट उपन हो गई है क्योंकि उन्हें सपष्ट समझ में आ रहा है कि 23 मई को आने वाले नतीजे उनके लिए सियासी संकट पैदा करने जा रहे हैं और कई दल तो ऐसे होंगे जो शायद अस्तित में ही न रह पाएं 23 मई के नतीजों के बाद और यही कारण है कि आज देश के तमाम राजनेतिक दल एक जुट होकर हमारे सरकार के मुखिया और हम सब के नेता आधनिये प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी जी की खिलाफत करने में लगे हुए हैं और आज सिर्फ मोदी जी का विरोध ही उनकी सारी नीती और उनका सारा कारिक्रम बन चुका है आज उनके पास जनता के बीट जाकर कहने के लिए कोई विशे नहीं बचा है वो देश को क्या देना चाते हैं जनता के लिए क्या करना चाते हैं आज कुछ भी उनके पास नहीं है सिवाए मोदी जी के विरोध के और इसका कारण सिर्फ इतना है कि 365 दिन में एक भी दिन हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने कार से अवकाश नहीं लिया कभी छुटी पर नहीं गये अगर दीपावली का त्योहार भी आया तो उन्होंने घर परिवार के साथ नहीं मनाया बलकि हमारी सेना के जवानों के साथ जिन भीशन परिस्तितियों में गंबीर परिस्तितियों में हमारे जवान रहते हैं उनके साथ जाकर दीपावली का त्योहार मनाने का काम किया अमारे प्रधान मंद्री ने जब पहली बार लोकसभा में इस देश के लोकतंद्र के सबसे बड़े मंद्र में प्रवेश किया तो संसत की सीरियों पर अपना शीश जुका कर उसमें प्रवेश किया लोकतंद्र के प्रती जो उनकी कटिबदता है आज वो तमाम राजनेतिक दलों को रास नहीं आ रही है और वो यकीन नहीं कर पा रहे हैं कि देश में ऐसी भी सड़कार चल सकती है जिसके पाँच सालों के कारकाल में न कोई घोटाला हो न कोई भरश्टा चार हो और शायद य लेकिन आप देश के जनता ने फैसला कर लिया है और मिर्जापुर में मैं आपके बीच अपना दल भारती जनता पार्टी और निशाद पार्टी की संयुक प्रत्याशी के बीच में एक बार फिर से आपके बीच में हूँ 2014 की इतरे 2014 में तो मैं आपके लिए नई थी ये जनपत भी मेरे लिए नया था लेकिन इन पांच परशों में आप लोगों ने मेरे कारे को देखा है जिस तरीके से मैंने संसद में अपने छेतर की समस्याओं को उठाया है उससे भी आप सभी लोग अवगत है और मेरे विका सरकार बनाने के लिए 272 सांसदों की आविशक्ता है और 38-38 सीटों पे लड़ने वाले लोगों के पास कभी 272 सांसद नहीं हो सकते अगर देश के तमाम राजियों में जो राजनेतिक गल है उनके साथ उन्होंने गटबंदन बनाया तो शायद देश के नसीब में एक खिछ की जरूरत है जो आतंगवाद को साबिक कर दिखाया है कि यह वो सरकार नहीं है जो आतंगवाग के किसी मसले पर चुप बैटने वाली है चाहे ओरी के हमले के बाद हुई सर्जिकल स्ट्राइक हो या पुलवामा के हमले के बाद जो हमारी सेना ने एर स्ट्राइक किया या आज जो एक कुछ तिन पहले एक बहुत बड़ा फैसला संयुक्त राष्ट सुरक्षा परिशत के माध्यम से अजर मसूत को वैश्विक आतंग की गोशित किया गया हो जो भारत की आतंगवाग के मसले पर एक बहुत बड़ी कुटनेतिक सफलता है इन सारे मसलों पर अगर आप गोवर करें तो आपको आतंगवाग के प्रती भारत की एक प्रतिबदता नजर आएगी कि भारत की सरकार किसी भी कीमत पर आतंगवाग को नेस्तोनाबूत करना चाती है देश ने इसकी जड़ों को समाप करना चाती है और आज एक मजबूत सरकार देश की जरूरत है इसलिए मैं आप सभी से यागरे करूंगी कि जिस तरीके से 2014 में बनने वाली सरकार को सबसे जादा मजबूती देने का काम उत्तर प्रदेश की आवाम ने किया था उत्तर प्रदेश के मतदाताओं ने किया था और उसमें उसी प्रकार इस बार भी पूरा देश आपकी ओर देख रहा है पूरा देश ये देखना चाहता है कि उत्तर प्रदेश की जनता क्या फैसला करती है इसके कोई चूक नहीं होनी चाहिए इस बार फिर आप लोगों को देश की अंदर एक मजबूत सरकार बनाने के लिए अप पीने वाला कप प्लेट है कप प्लेट के चुनाओ निशान का बटन दबाकर आप मुझे यहां से विजैश्री दिलाकर देश की संसद में भेजिए ताकि देश की इस मदबूत सरकार में में मिर्जापूर का भी योगदान हो सके और मुझे एक बार फिर पांच सालों का का कारेकाल मिर्जापूर की जनता की सेवा करने के लिए मिर सके और अधन्य प्रधान मंत्री जी को देश को आगे ले जाने के लिए एक और पांच वर्षों का कारेकाल मिल सके इनी शब्दों के साथ आप सभी का बहुत-बहुत अभिदंदन माने में मंत्री जी को पुना जै अपना दल जै भाजवा जै है अधन्यवाद माने मंत्री जी निश्चित रूप से पिछली बार भी मिर्जापूर की जनता ने एक इतिहासिक मत देकर आपको संसंद में बेजा इस बार भी हम लोग मिर्जापूर के लोग एक इतिहासिक मत देकर एक रिकार्ड तो मत देकर आपको संसद में माने रादनाजी के नितुत्त में हम लोग भेजने का काम करेंगे इसी क्रम में हमागरा करेंगे जो मिर्जापूर की एक एक गलियों से परचित इसे आधाडि भारत सरकार में घृम्त्री म माने रादनाजी को हमागरा करते हैं करवद प्राध्ना करते हैं को आएं और हम लोगों का मार्ग दर्थन करें एडर्षन करें आधाडी रादनाजी जो दारतालियों जम्लक स्वागत करेंगे बारवर्व सरकार्ण की मंत्री बारव सरकार्ण की मंत्री पर्मिरज्चापुर्थ संसरिय दर्वाचन रवाचन शैत्र की प्रत्याशी इस सुष्रियॉ ब्रया्वी पतेल भार्टी यंता पायटी के जिलाण्यक्स ट्री बरजभूषं जिन ही उत्तर्प्रदेश की सरकार के मंत्री श्रीगूपेंदर शिली, रज्यशवा स्वांच क्या से ट्रीराम्शक जी प्रदेश सरकार के मंतरी स्री अतुल गर्ग जी, प्रदेश उपाध्यक्ष डक्टर शियुनार जी आढ़ो, यहां के विधायक त्री रतनाकर जी मिस्त्र, त्री मती सुसिठ मिताब मौरे जी, विधायक मजवा, डक्टर सीटा त्रण जी त्रिपाथी, त्री विंद्रा जी पूरोमंत्री और यहां से विधायक भी रहे हैं और हमारे बड़े भाई हैं ऐसे आज़नी डॉक्तर सजीद सिंग्जी डंग अध्यक्ष नगरपालिका त्री मदोची जैश्वाल स्री सुनिल चन्जी त्री रमाकांजी पटेल स्री मनी रामजी कोल उपाध्यक्ष उत्तरप संजी भारती पुरोई रायक शानवें इस सभा में मौझूद मेरे सभी सम्मानित बहनों योंभाईयों लंबे अर्शे के बार इस मैदान में किसी सार्विनिक सभा को संबोधित करने के लिए आप सब के सामने खाओं आप बैट जो मुझे याद है 1977 का हुआ समय था जब हमारी आयू मुझकल साथे 25 साल और 26 साल की थी और इसी मैदान में चोधरी चार्ण सिंग्जी की सार्विनिक सभा होई थी और उतनी कम आयू में मुझे यहां के लोगों ने तई किया था उसकारकम की अध्यक्षटा करने के लिए और जब चौधरी चार्ण सिंग्जी उस समय आये थे तो अध्यक्ष होने के नाते चार से लेकर पांच मिनद में मैंने उनका स्वाध्यत किया था आज पुना हुशी मैनान में आकर आप लोगों के साथ सीधा संबाद अस्थापित करने का उसर प्राप्त हो रहा है बैनवाईयों मिर्जापुर के साथ हमारा बहुत ही भावनात्मक रिष्टा है यह बताने की कोई और नहीं है कोई भी व्यक्ति भले ही वह हमसे अपर्चित हो कि दिल्ली जाता है और यह बतलाता है कि मैं मिर्जापुर से आया हूं स्वाभवी कुरूप से मैं भावनात्मक कुरूप से उसके साथ जुड़ जाता हूं आज यदि मैं यहां पर आया हूं मैंने देखा कि आप लोगों ने बहुत गरम जोशी के साथ स्वाधत किया है मैं अपने को यह नहीं महसूस कर पा रहा था कि मैं बाहर से आया हुआ हूँ बीश-बीश मुझे अच्पटा सावी लग रहा था कि अपने ही घर में और अपने का ही स्वाधत अपने ही लोगों के द्वारक किया जा रहा है लेकिन भारत की परंपरा है और सिस्था शार का तकाजा है स्वागत अभिनन्दन और सलाम दौआ कभी एक तरफा नहीं होना चाहिए इसलिए मैं भी अपनी तरफ शेश युका कर आप सभी बेहनों भाईयों का हारदी का भिनन्दन करता हूं आप सभी का में स्वागत करता हूं कि बैनों भाईयों एदि आज आपके बीच आया हूं तो सुस्री अनुप्रिया पटेल के लिए अनुप्रिया पटेल का मुझे बाप सबसे परिशे कराने की कोई जोगत नहीं है अभी अभी उनका भाशन भी आपने सुना है कि संसद में भी उनको बोलते हुए निश्चित रूप से आपने सुना होगा मैं कह सकता हूं कि बैनों भाईयों हम बर्जापुर्वाश्यों का सवभाग्या है कि हमको अनुप्रिया पटेल जैशी को एक संसद में लिए किसी भी वीशय पर बोलना हूं हिंदी में बोलना हो अंग्रेजी में बोलना हूं धारा प्रवा भारव की संसद में बोलने वाली आपकी संसद अनुप्रिया पटेल है कि भारव सरकार में मंत्री रहते वे मैं दावे के साथ कह सकता हूं अधुवाई इस अनुप्रिया पटेल के राइनेटिक जीवन में उंगली उठाकर कोई नहीं कह सकता कि अनुप्रिया पटेल के दामन पर कभी कोई भरस्टा शायर की जाग लगी हुई हूं कि एशी प्रत्याशी है एशी आपकी शौंसर उनके लिए तो ओट मांगने आया ही हूं लेकिन इससे भी आगे बढ़कर आप से लिए ओट की अपील करने के लिए आया हूं तो देश बनाने के लिए आप सबसे ओट मांगने आया हूं मैंन भाईयों 2014 में नर्ण भाई मोधी के नित्र तुम्हें यंडिये की सरकार बनी है पांच वर्सों में हमारी सरकार में क्या किया क्या नहीं किया देश की जंता उससे अच्छी तरह वाकिब है बहुत विस्तार में जाने की कोई अवरत नहीं है लेकिन जो बहुत पूराने लोग होंगे शाइद उनको याद होगा आजाज भारत में जो 591 से आम चुनाओं का सिल्सिला प्रारम भूगा यह नि किन्हों को याद होगा तो निश्चित रूप से उनके यह वाद ध्याम में होगी सायद ही ऐसा कोई चुनाओ रहा हो जबकि महंगाई चुरावी मुद्दा नहीं बनाओ लेकिन दो बार के चुनाओ दोजार चार और दोजार गूंडे से ऐसे रहे हैं जबकि इसमें महंगाई कभी भी चुनावी की मुद्दा नहीं बन पाया और मैं याद दिलाना चाहता हूँ दोजार चार के पहले भारत का प्रधान मंत्रिय जी कोई था तो आदर यहारी बाद पही थे अदोजार उन्डिस के पहले कौन रहा है दरंदर भाई बोदी रहे हैं दो ऐसे चुनाओ रहे हैं आजार भारत के जिहाद में जिसमें महनाई मुद्दा नहीं बनने पाया है इसका स्रेल यह जाता है तक दोनों प्रधान मंत्रियों को जाता है जिन्होंने कि इस देश का आर्थिक प्रवंधन इस तरीके से किया है और साथी सार फ्रस्टा चार पर भी इस तरीके से करारा प्रहार किया ह है जिसके परिवांस रूप हमारे देश में महनाई नहीं बढ़ने बाई है हमारा पडूशी देश पाकिस्तान है पाकिस्तान में जाई ये महनाई दस से लेकर 12 सिष्टी है लेकिन भारत के अंदर हमारी दोनों सरकारों महनाई को दो से लेकर तीन सीष्टी तक माधे रखने में काम्यावी हातिल की है लोग यह कहते थे कि अधिक पडूशी देश में पाकिस्तान मेरी महनाई हो गई है तो निश्चित रूप से भारत में महनाई काता लोगा लेकिन वहनवायों देखा आपने हमारे प्रधार मंत् कवि centralized का पूर्द्ह रहा बहुत बड़ी व्लंग और इतना ही नहीं आज अंतर्रांसी मुद्ध्राकोस्स दुनिया की मानी जानी एक कि शंता है ई॥ ढंतर शुआ झार्थिक को ठूर्ष माम जो कुछ भी भूलती है उसे लोग सुनते हैं गंभर और उसे मांगते उस अंतर्राष्टी भुट्राओा को उसने यह कहा है कि 2014 के बारे मैं अंतर रास्थी जगत में भार्ण के बारत अठी बिगए फ्रूरी तरह से बदल सब्सक्राइब करने करा विश्वे सरЫ देजी तो हमारे के बारत है अंतरस्था किसी बहनोबायो और बैसस्था के आकार यानि धन अफ्तान पर आ गया और बड़े अर्थसास्त्री और अंतर रास्त्री मुत्राकोस भी सच्चाई को मानता है कुछ सालों के बाद ही नहीं बलकि कुछ महीनों के बाद हमारा भारत आज क्यों दुनिया के टाप के दस देसों में छटे अफ्तान पर खड़ा है वह जंप लेकर पांचों अफ्तान पर आ जाएगा मैं नौजवानों से कहना चाहता हूं लोट करने इस बात को कि 2030 31 आते आते भारत के आगे बढ़ने की यहीं रफ्तार बढ़ी रही तो दुनिया के जो तीन धनवान और ताकत वर देस माने जाते हैं रूस चीन और अमेरिका उनमें से एक देश को पीछे छोड़कर हमारा भारत दुनिया की टाप फ्री कंट्री में आकर खड़ा हो जाएगा बहनों भाई यो इससे बड़े सौभादे की बात हम लोगों के लिए और क्या हो सकती है लोग यह कह सकते हैं कि आपकी सरकार ने कौन सा ऐसा करिश्माई काम कर दिया भा कोई कम करती हैं कोई अधिक करती हैं लेकिन हर सरकार की अपने काम करने की एक शहली होती है Mesim हमारी सरकार की भी हमारे प्रधानमंत्री की वी काम करने की एक चेहिए उदाहरण मैं सैक्ड़ों दे सकता हूं लेकिन दो तीन उदाहरण ही मैं आपके सामने रखना चाहूं प्रधान मंत्री आवास योजना हम लोगों ने प्रारम नहीं किये प्रधान मंत्री आवास योजना कांग्रिस ने प्रारम किये लेकि दोहजार आठ से लेकर दोहजार चोड़ च्छे वरसों में कांग्रिस की सरकार ने प्रधान मंत्री योजना आवास योजना के अंदर ही एक करोड़ तीस लाख हावाथ बना कर जो है देश वाफियों को तबर बेट किया है गैस कनेक्शन का जहां तक सवाल है मैं दावे के साथ कह सकता हूं यहां भी जो बहुत सारे लोग बैठें जिनके घरों में पहले गैस सिलिंडर नहीं रहा होगा उनको निश्चित रूप से उनमें से बहुत सारे लोगों को गैस सिलिंडर निश्चित रूप से मिलावा गैस कनेक्शन का जहां तक सवाल है 147 से लेकर 2400 है 12 करोड गैस कनेक्शन हमारे देश वास्मियों को मिला है लेकि चार वर्सों के अंदर हमने इस देश में 13 करोड गैस कनेक्शन देने में काम्यावी हासिर यह हैं हमारे काम करने की शैदी यह हैं हमारे काम करने का तरीका है इसलिए हमारा देश इतनी तेजी के साथ आवा आगे बढ़ रहा है स्वक्षिता के दायरे का जहां तक सवाल है 147 से लेकर 2014 तक यहां स्वक्षिता का दायरा केवल 40 से दी था हम लोगों ने 4-4 वर्सों में बढ़ा कर उसको 92 परसंट तक ले जाने में काम्यावी हाथिल कि शौडी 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 शौड़कों के दर्मार का सिर्चला आधरी अधल यहारी वाज़ पही जी ने प्रार्म किया था बहनों भाईयों मेरा शौबाग्या था कि उस समय भूतल परिवहन मंतरी सर्जस टांपोर्ट मिनिस्टर आधरी अधल जी की शौड़कार में मैं स्वें था उस समय जितनी रफ्तार से सौड़कों का निर्मार होगा कांग्रिस की दस वर्सों के लिए जो सरकार आई सड़कों के निर्मार की गती धीमी पड़ी लेकिन फिर से मोदी के निर्थृत में जब सरकार आई आपको जानकर आश्यर होगा कि बहनों भाईयों कांग्रिस के सासंकाल में प्रति दिन 6 किलो मीटर 8 किलो मेटर मैक्सिमम 12 किलो मीटर पर दिन हाईवेज का निर्मार हुआ है लेकिन नरंदर्भाई मोधी की सरकार आने के बाद प्रति दिन 28 से लेकर 32 किलो मीटर नेट पर हाईवेज का निर्मार हो रहा है यह हमारे काम करने की शेहिए इस कारण हमारा यह स्टेजी के साफ आगे बढ़े और कोई दूसरा कारण नहीं है भारत के बारे में साली कारणा बन बन बदल गई है अंतर रावसी जगत में हमारी प्रतिष्टा बढ़ी है अब यह कांग्रिस के लोग राहुल गांदी भी यह कहते हैं हम आएंगे तो गरीवी दूर करेंगे देश के गरीबों के साथ जो अन्याय हुआ है अपकर उन्हें हम न्याय दिलाएंगे क्यारा हुल गांदी इस बात को भूल जाते हैं आजाग भारत के किहास में 55 वरसों सका अखंड हुकूमत किसी एक राईमिटिक पार्टी ने किया है तो कांग्रिस ने किया है कितनी गरीवी दूर हुई है पंडिजवाहलाल नहरू जो हमारे पहले प्रजाम मंत्री रहे मैं मैं बेहत सम्मान करता हूँ उन्होंने भी गरीवी हटाने की बात कही लिए श्रमत इंद्रागांदी जी ने भी यह कहा था कि गरीवी हटा और देश बचाओ राजी गांदी जी ने भी कहा था गरीवी हटा और देश बचाओ अब यह राहुगांदी भी कह रहे हैं गरीव के साथ न्याय हुआ है न्याय करेंगे कि झो नहीं गरीभी बहनों भाईयों इनके पास कोई जवाब नहीं है और मैं बतलाने जा रहा हूं आपको हमारे नरंद्रवाई बोदी ने चार साथ मेलासे 4 वर्षों के अंदर है गरीबी के सवाल पर क्या किया है कि दुनियां की मानी जाने एक फिंक टेंग है जिसका नाम है ब्रॉकिंग इंस्टियूड है नरंधर भाइ मोदी की सरकार ने जो काम किया है वह ने श कोकाने कि 2016 में जब हम लोग सर्वे करने गए थे भारत में तो गंभीर गरीवी के संकत से गुजरने वालों की तंख्या उस समय भारत करोड़ थी लेकिन साहे तीन साल के बाद जब हम फिर भारत में गए सर्वे करने के लिए हम लोगों ने दातों तरे उली दमा लिए कि साहे बारह करोड में से साहे साथ करोड गंभीर गरीवी के संकत से दाहर हो चुके थे भारत में इस समय गंभीर गरीवी के संकत से गुजरने वालों की संख्या केवल पांच करोड रह गई है यह मैं नहीं कह रहा हूं अमेरिका के एक माने जाने अंतरास्ती खिनागी प्राव्त धिंक डेंग ब्रूकिंग इंश्यूट ने कहा है गरीवी कैसे दूर की जाती है यह कला जी किसी को सुखनी है तो बहने भाईयों हम लोगों से सीखे है लिए अवस्षत देश की जंदा को गुराए करते रहते हैं और आपने देखा यह कर दिया उन्होंने देश का कानून हम समाप्त करेंगे मैं आप के पूछना चाहता भारत को जो तोड़ने की कोशिश करता है अथ्मा भारत को कम जोड़ करने की कोशिश करता है क्या उसे माफ इसके अध्यक्ष कहते हैं कि मैं आऊंगा हमारी सरकार आएगी तो राफ्ट द्रोह का कानून हम समाप्त कर देंगे बहनवाईों मैंने तो चटपट जबाब दिया हमारी सरकार आएगी तो हम तो यह देखेंगे कि राफ्ट द्रोह के कानून में कही पर भी कोई ऐसी कमजोरी है तो उस कमजोरी को दूर करके कि राफ्ट द्रोह का कानून उतना सक्त बनाएंगे उतना सक्त बनाएंगे कि राफ्ट द्रोह करने वाले को कानून की याद आते ही उसका कलेजा काम उठे इतना हम सक्त कानून बनाएंगे क्या होगी आइनдо मेरा यह मैंनों यकीन रखना हो और चिकर्श्ट कीशे भारत ताक्तवर हो गांगो रहा है भारत फिर धन्मांग भारत बिखात बन ना है बलवान भी भारत बन्लद आता के देखा कैपे हाल में प्रिजी ने हम दो तीन लोगों के साथ बैठक करके चटपट सैस्वा किया उसके बाद हमारे वाइस से ना के भारत की धरती से नहीं बलकि पाकिस्तान की धरती पर जाकर आतंकवादी का ठीकाना समाप्त करने में धराशाई करने में कामियाब रहे हैं कि अब ये कांग्रेस के लोगा दूसरे पार्टी के लोग पूछते हैं कि अब अधर आईये कितने मारे गें क्या हमारे एक सोस के जवानों को आतंकवादी ठीकाने को समाप्त करने के बाद खड़े होकर वहां काउंट करना शाहिए था कितने आतंकवादी मारे हैं वन तू त कायो मैंने तो कहा जो बहादूर होता है वो लासे नहीं गिना करता लासे गिनने का काम किद्ध किया करते हैं बहादूर लासे गिनने का काम नहीं किया करते हैं या जानना चाहते हैं कितने लोग मेरे हैं तो बहाल मेही आपने एक रिपोर्ट देखी होगी कुछ समाचार प जो कि पाकिस्तान इस एरिस्ट्राइक के बाद गई थी लोगों से बादशीत करने के बाद और सर्वेक्शन उस अस्थान का भी करने के बाद उस इलाके का भी करने के बाद उसने कहा है इतनी बाद तो मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि भारत की वाई शेना ने जो भी हमला किया है जो एर स्ट्राइक की है उसमें कम से कम 170 आतंकवादी मारे गए हैं और 65 आतंकवादी इस तमय हाफ वीटल में बनती है उनमें भी 20 लोग दम तोड़ चुके हैं लेकिन मैं देश का ग्रेह मंत्री होने के नाते कहना चाहता हूं खुपिया विभाग हमारे अंतरगत आता है बैनों भार्यों जो ही कारवाई पाकिस्तान में हुई वह बिलकुल क्रदिवल इंटेलिजन्स इंपुट पुखता अधिक दुनियों में भी आतंगवादियों के खिलाब कभी इतना बड़ा आपरेशन नहीं हुआ है लेकिन अनाप सनाव राश्ती स्वाभिमान के सवाल पर दे राजनी तिन लोगों के द्वारा की जा रही है और यह कहा जा रहा है कि यह वहाई शेरा के जमानों ने सवाल दाग दिया मैंने कहा कि जिस समय 1171 में त्रिमत इंद्रा गांधी ने पाकिस्तान को धूल चटाई थी और पाकिस्तान के दो तुखड़े कर दिये थे पाकिस्तान बंगलादेश बन गया था हमारे ने ताटल यहारी वाज पही ने तसी पक्ष में होते हैं भारत की सं ने करता है बलकि राजनी देश बनाने के लिए करता है वही नेताइस काम को कर सकता है कि सारे देश में इंद्रा जी का जयायकार हुआ था तो मैं कांग्रेस के दोस्तों से पूछना चाहता हूं यानि पाकिस्तान के दो टुपड़े करने के कारण स्रीमत इंद्रा गांधी का सारे देश में जयायकार हो सकता है तो पाकिस्तान को मुहतोर जवाब देने के कारण हमारे प्रधान मंत्री मोदी का जयायकार क्यों नहीं हो सकता मैं इस सवाल का जवाब चाहूँ मैंने भाइयों इस सवाल का उनके पास कोई जवाद देश वी सुरक्षित हैं देश की सिमाई भी सुरक्षित हैं आपको भाई विश्वाफ दिलाना चाहता है शायर वह घट्ना आपकी भी जानकारी में हो 2014 का शायद वह नॉम्बर निशंबर या सितंबर का महीना था पाकिस्तान की जैसी पुरानी आदत थी गोली चलाकर सीमा पर रहने वाले सीमा पर सुरक्षा में लगे रहने वाले हमारे सीमा सुरक्षा बलके पाँच जवानों को माड़ डाल मैं राब को थाढ़े दस बजे टेलिवीजन देख रहा है मैंने देखा कि एक खबर आई कि सीमा सुरक्षा बलके पाँच जवानों को पाकिस्तान में गोली चलाकर माड़ डाल मैंने तुरंट टेलिफॉन करके बार्डर शेकोटी फोर्स के डाइरेक्टर जनरल को पूशा कि मैं अपनी आखों के सामने क्या देख रहा हूँ उन्होंने कहा कि सर घटना बहुती दुर्बा के पोड़ है पाकिस्तान ने गोली चलाई है मैंने घटना बार्डर शेकोटी के पांच जवान माले गए है मैंने कहा कि हमारी फोर्स रिखिया किया उन्होंने कहा थाब हम लोग उने थाबा पाकिस्तान को सफेझ जढ़े गाई मैंने कहा ह tutब या पहले थे सरकार सरकारों के त्वारा यादेश चला रहा पाकिस्तान परोशी है तुरंट बोजी बच चलाओ तो मैंने कहा कि 16 बार जंडा ये दिखाए जाने के बाद पाकिस्तान ने क्या जवाब दिया उन्हों ने कहा साब अभी तब कोई जवाब नहीं दिया तो मैंने कहा आगे क्या सोचा है उन्हों ने कहा सोचा है कि साथ की 17 बार एक बार और हम सफेज जंडा दिखाएंगे तो मैंनों भाई हो मेरा भी मिजाज थोड़ा सा इदर उदर हो गया मैंने कहा कि मेरा आदेश है उसी टेलिफॉन तक मेरा आदेश है कि एक तो सत्रहवी बार पाकिस्तान को वाइड फ्लैक सफेज जंडा नहीं दिखाया जाएगा और आदे तक के लिए आदेश है पहली गोली तो भारत की तरफ से नहीं चलनी चाहिए लेकिं उधर चे एक भी गोली चलती है तो फिर भारत की गोलियों को किना नहीं जाना चाहिए बहरो मायों सीवा पर हालाज बदल गए देश की आम तरिक सुरकशा हुआ बाहि सुरकशा उसके प्रति देश वासियों को आफ़शत रहने की जरू है हम अपनी टाकत को जल में भी बढ़ा रहें थल पर भी बढ़ा रहें नब पर और भी हम अपनी ताकत को बढ़ा रहे हैं आपने देखा होगा हाल में ही हमारे डियाडियो इस्तरों के वैज्ञानिकों ने एक एंटी स्ट्लाइट मिसाइल तयार की है जो दुनिया में केवल तीन देशों के पास है रूप शीन और अमेरिका और किसी के पास नहीं 2007 में ही हमारे वैज्ञानिकों ने एच्छमता हासिल कर ली और वहरवायो उन्हों ने उस समय के प्रधान मंत्री डाक्टर मर्मोहन सिंगी से पूछा कि रूप शीन अमेरिका की तरह हम भी एंटी सेटलाइट मिसाइल तैयार कर सकते हैं हम को इजाज़त चाहिए उन्होंने कहा काहे को इस शक्कर में पढ़ते हो काहे को रूप शीन अमेरिका से बंगा लेते हैं बैग्यानिक बैट गया है लेकिन अखल लिहारी जब हमारे न कि या इन्ठी सेटलाइट मिसाइल जयार करो साएं बहनावाइओ शाहिव या इंटी सेटलाइट मिसाइल क्या होती है सटलाइट क्या होती है कभी कभी कुछ देसों के भी एक सेटलाइट एक मीटर डेड़ मीटर लंबी चौड़ी आकार की होती है अर्थार विट में उपर वह चलती रहती है दिखाई नहीं देती है वहां से आने वारे जो सिगनल्स होते हैं उसी से नीशे बैट कर रेगुलेट किया जाता है और हवाई जहाजों का धराधर दो चार दफ बीट पचीस का आना जाना ट्रेनों का चलना इंटरनेट का चलना मुबाइल का चलना बहुत सारी गफिनिया सेटलाइट से आने वाले सिग्रल्स ही होती है दुनिया का कोई देश यरी किसी देश की सेटलाइट को तोड़ दे तो कुछ समय के लिए उस देश की सारी बेवस्टाइट ठप पढ़ जाए और जैसा मने बतला जा केवल तीन देशों के पास वह ताकत थी लेकिन अब वह ताकत हमारे पास भी हो गई और यानि दुनिया का कोई देश यरी हमारी सेटलाइट को तोड़ने के लिए अपनी एंटी सेटलाइट मिसाइल छोड़ेगा तो बहनों भाईो उसकी मिसाइल के लांच करने के तीन मिनट के अंदर ही हमारी मिसाइल उसे आसमान में ही खंड खंड करके धराजाई कर देग कि भारत अपको जोर भारत नहीं है ताकत वर भारत है भारत में हम सब को साथ लेकर चलना चाहाएं आपने देखा होगा चाहे कांग्रेस पार्टी हो चाहे तपाव बस्पाव इन सब में सबने बराबर माइनार्टी अलफशंचतों के अंदर भै पैदा करके उनका समर्थन हातिल करने की कोशिश किये भाजपा का भै दिखाया जाते है भैनवायों हमारे प्रधान मंत्री ने कहा है हम सब को साथ लेकर चलना चाहते हैं सब का साथ सब का विगास यहूद खोषिए किसी ने किया है तो हमारे प्रधाम्वंती ने किया है ज आतहि पंतमधवत वा किया अधार पर मेंसान और इंसान के बीच दूरी नहीं पढ़ाना चाहते के नफरत भी नहीं पहला करना चाहिए लेकिन बराबर कोशित हो रही है और सारी दुनिया में भारत को बदनाम करने की कोशित लगाता कांग्रेस पार्टी ने की है लेकिन आप ने देखा दुनिया के 57 देशों का एक इसलामिक संगठन है और गनाई ये सनाप इसलामिक कॉप कि पचास वर्सों तक भारत के किसी प्रत्निधी को कभी भी आर्गनाईजेशन आप इसलामिक कॉपरेशन जो दुनिया के 57 इसलामिक कंट्रीज का संगठन है उसमें कभी आमंतिर नहीं किया गया एक बार सप्रदीन अलिया हमतार को आमंतिर किया था बैरंग उन्हें वाप पहली बार ओईसी ने आर्गनाईजेशन आप इसलामिक कॉपरेशन ने पाकिस्तान के विरोज के बावजूद भारत को सवसमान गस्ताफादर के रूप्या मंतर किया बैर वायों और हमारी विरेश मंतरी सुस्मा सुराइज ने उसमें भाग लिए यहां भारत के बारे में अंतर रास्ती जगत में धाणा बन चुके बरावर अंदर भी बाहर भी भारती जंता पार्ठी को बतनाम करने की लोगों के द्वारा कोशिश की जाए यह आज ने पिक पार्ठीया सपाबस था इन्हें भैय है इस बात का कि हम अलग अलग लड़ेंगे तो मोदी की आधी में हम तिनके की तरहूर जाएंगे इसलिए दोड़ों ने आपस में मिलकर यह गड़बंधन किया लेकिर वाजियों मैं वतलाना शाहता हूं इस गड़बंधन का कोई असर नहीं दीख रहा है उत्तर प्रदीश में और हम ल इस सचाही को स्विकार कर रहे हैं फिर सेरी सरकार स्थेज में किसी की बनने जा रही है तो नरंद्र भाई मोदी के ने तुमें यंडिये की सरकार बन नहीं जा रहे है इसलिए मैं आप लोगों से अपील करना चाहता हूं कि मैंने वायो मंत्रिया पटेल को भारी इमतों से इस मेर्जापूर संचलिये दर्माचंग शेतर से जिदाकर भारत की तंतर में बेगें और जब इस वार मंत्री थी तो आप समझ लिए अब अगली बार सरकार बनेगा तैसे खाली हांत नहीं वापत लोटेंगी फिर से कुछ और ही उंचा होगा नीशा नहीं होने वाला है आप निकलिए लोगों तक जाएए सीधा समबात करिया हम लगों ने चुरावी गोशना पत्र में कुछ बाते कही हैं मैं ब्यापारीयों के संब्स में कहना चाहता हूं हम लोगों ने तयकिया है कि हम ब्यापारी कल्याड बोर्ड बनाएंगे ताकि हरीकारी धर धर से है लग हुआ सीमांत किसान हो अत्वा हमारा छोटा दुकांदार हो साथ साल की उमर के बाद उसे तीन हजार रुप्या प्रति माह की पेंसंग देंगे यह भी हम लोगों ने तै किया है किसानों के लिए भी बहुत सारे ऐसे ही महत्वण ने लिए हैं किसान क्रेडिट कार्ड किसानों को मिलता रहा है एक लाख रुपय तक का कर यह हम लोगों ने तै किया है पांच वरसों तक के लिए सुन नफीस्टी व्याज़ दर पर मिलेगा व्यापारियों को भी अब व्या वारी मतों से जिता कर यहां भी एए आप लोगं मेपास लेख ह है जब मोबाईल उठागी यहां ब हम आख चलाइए हैं आप लोग अपनी जगह से सभी लोग सभी जगह जिनके पास दोड़ी मोईल लिए ऐं वाह क्या दिवत रू है ओक यहां है औह पड़या गाओ बूलि है वहाद वहाद धन्धबाद बहुत है कि अगले करेंगे अपने मिर्जाफुन नगर के बिदायक अधनी रतनाकर मिस्रा जी से कि आजके सवाधी समापन की घूसा करेंगे और हम सब कुल आसिरबात देंगे कि स्लुग सवा में रिकार तोर मतों सब्सक्राइब करते हुए हम सब के नेता मिर्यापूर के हर बित्र के दिलों में राज करने वाले पूरे भारत के दिलों के घरकन ऐसे हमारे मानने राजनासिन आप मिर्यापूर का नाम रोसं किया क्योंकि किष्ण के बाद पहली बार अगर कोई सत्रू के वहां गया खड़ी खोटी सुनाया उनका एक अंद भी नहीं लिया पाकिस्तान में उन्हीं के धर्दी पर जागर उनको फटकाल लगा कर और वहां से पिना पानी के और पिना बहुत-बहुत अभादी है नमारी सामस्त नमानी संक्रिया पटेली तो सम्मान किसमन हमें सभी का अभार प्रेक्टि करते हैं हमारे वहनों यूंहाईयों पत्रकार बंग और नमारे क्योंकर से एक तरह से एक पज़े हम लगों नहीं समय दिल्या सभी कार करते हैं करते हैं